Rakshabandhan per nibandh. Rakshabandhan हिंदुओं का प्रिय और प्रसिद्ध त्यौहार है। यह त्यौहार हर साल सावन माह की पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है। इस त्यौहार को राखी का त्यौहार भी कहा जाता है। Rakshabandhan का मतलब रक्षा का बंधन है। Rakshabandhan का त्यौहार मनाने के पीछे कई प्राचीन कहानियाँ बताई जाती है। उनमें से एक प्रसिद्ध कहानी भगवान श्री कृष्ण और द्रौपदी की है। महाभारत के एक प्रसंग के अनुसार भगवान श्री कृष्ण जी ने जब सुदर्शन चक्र से शिशुपाल का वध किया था, तब शिशुपाल का सिर काटने के बाद जब चक्र वापस श्री कृष्ण जी के पास आया तो उस समय श्री कृष्ण जी की उंगली कट गई और उनके उंगली से खून बहने लगा था। यह देखकर द्रौपदी ने अपने साड़ी का किनारा फाड़कर श्री कृष्ण जी की उंगली में बांध लिया था। तब उन्होंने द्रौपदी को हमेशा किसी भी कठिनाई से बचाने का वादा किया था। Rakshabandhan के दिन सभी बहनें अपने भाइयों के कलाई पर राखी बांधकर उनके लंबी उम्र और सुखी जीवन की भगवान से प्रार्थना करती है। भाई भी अपने बहनों को उपहार देते हैं और उनकी आजीवन रक्षा करने का वचन देते हैं। यह पर्व भाई बहन के पवित्र प्रेम का प्रतीक है। Rakshabandhan के चलते बाजारों में काफ़ी भीड़ रहती है। बहनें अपने भाइयों के लिए सुंदर और आकर्षक राखियाँ खरीदती है और भाई भी अपनी बहनों के लिए उपहार के रूप में साड़ी तथा अन्य आकर्षक उपहार खरीदते हैं। इस दिन बाजारों में कई प्रकार के उपहार बिकते हैं। लोग नए नए कपड़े, स्वादिष्ट मिठाइयाँ खरीदते हैं। इस दिन हर घर में अनेक स्वादिष्ट व्यंजन बनाए जाते हैं। Rakshabandhan का पर्व हम सदियों से मनाते चले आ रहे हैं। Rakshabandhan का त्यौहार हमारी संस्कृति की पहचान है और यह पर्व हर घर में खुशियाँ फैलाता है। तो दोस्तों, आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। धन्यवाद।